Hello friends, friends, did you know data is growing faster than ever before and by the year 2020 about 1.7 megabytes of new information will be created every second for every human being on the planet. Friends, welcome to our channel. My name is Aakas Chaudhry, I am your host for this video. Friends, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Big Data और Data Science के बारे में. तो friends, सबसे पहले हम समझ लेते हैं आखिर Data क्या होती है? तो friends, Data एक Raw Information होती है. अब Raw क्या मतलब क्या हुआ? Friends, मतलब ही एक ऐसी Information होती है, जिससे कोई एक बाद पढ़कर समझ नहीं सकता. इसी हमें Process करना पढ़ता है, जिससी कि हम इसे Understandable बना सके. और friends, जब Data को हम Process कर लेते हैं, उसके बार में वह Information बन जाती है. Friends, अभी Data किस Type की हो सकती है? Friends, ये एक Text हो सकता है, Number हो सकता है, Picture, Sound, Video, कुछ भी हो सकता है इस Data में. पर Main बात यही है, कि ये Process नहीं हो रखी है, ये एक Unorganized Form में है. तो friends, अब आप समझ गए होंगे Data आखिर होती क्या है? तो friends, अब हम बात कर लेते हैं, Big Data के बारे में. तो friends, आप इसके नाम से ही समझ पा रहे होंगे Big Data. तो friends, ये बहुत बड़ी Data को Refer करता है. अब बड़ी Data से मतलब क्या है? Friends, लाइक, Exabyte, Jetabyte, Terabyte, Brontabyte, जो मुदब बड़ी-बड़ी Data होती है, उनको ये Refer करता है. अब friends, Big Data के जो सबसे इसकी जो हम कह सकते हैं, इसका जो disadvantage है, वो यह है, इसे हम अपने प्राने traditional data processing के software, जो हमारे प्राने software से हैं, उनकी मदद से हम इसे process नहीं कर सकते हैं, मतलब हम इसे अपने useful नहीं बना सकते हैं. तो friends, ये इसका drawback है Big Data का. और friends, मैं आपको बता दो, Big Data का आखिर सिर्फ यहीं मतलब भी नहीं है, कि सिर्फ यहीं बड़ी हो बहुत ज़्यादा. अब मानलो friends, मैं आपको एक्जामपल दे देना चाहता हूँ, यहांपर. Friends, मानलो, आप Gmail पर कोई movie भीज रहे हैं, जिसकी size करी 600 MB है, और friends, इतनी बड़ी चीज़ को तो Gmail allow करता नहीं है, तो Gmail की refer में, वो जो movie है, वो Big Data बन गई. तो friends, यह होती है Big Data, आप समझ गए होंगे Big Data अखिर होती क्या है. अभी मैं आपको थोड़ा और बता देता हूँ Big Data के बारे में, तो friends, इसके बहुत ज़्यादा volume होती है, और इस ट्रडिसम से हम process नहीं कर सकते हैं, और friends, 3 V's होते है Big Data के, 3 V's होते हैं इसके volume, variety and velocity, volume से मतलब है कि इसमें कितनी volume की data है, मतलब कि कितने terabyte, कितने exabyte, कितने jetabyte कि इसमें data included है, variety से मतलब है, उसके type कैसा है, मतलब structure data है, unstructured data है, semi-structured है, या फर कैसी है, तो friends, यह variety होगी, अब है velocity, velocity से मतलब होता है time का, मतलब उसे data को process करें, तो उसे कितना time लगेगा, तो friends, यह हो गई velocity, अब friends, बात कर लिए कि हम इसके application areas की, मतलब friends, कहां-कहां पर यह big data use होती है, तो friends, सबसे पहला है communication, हम communication में भी big data के इस्तमाल करते हैं, retail, financial service, education, तो friends, मैं आपको बता दूँ, जो हमारी amazon, flip card, जो यह सी website होती है, जो मतलब कि हमारी, जिसे हम shopping कर सकते हैं, वैसी website होती है, इनके अंदर big data से काफी ज्यादा useful भी use होता है, इनका, और friends, आपको पता है, big data का जो specialist होता है, उसे करीब 62,066 dollar per year earning हो जाती है, friends, अब आप सो सकते हैं, यह बहुत ज्यादा income होती है, तो यह friends, dollar में है, अगर हम इसे Indian रुपीज में करें, तो यह काफी ज्यादा हो जाएगी, तो अब हम बात कर लेते हैं, data science की, तो friends, data science, तो फ अपनी useful चीज में बना सकते हैं, अब मतलब friends, इसे हम किसी भी big data है, या फिर कोई भी data, जो raw है, उसको हम पहले process करेंगे, उसके बाद में जब वो useful बन जाएगी, जब वो हमारे किसी काम में आ जाएगी, तो इस process को हम कहते हैं, data science, इसे friends, data mining भी कह सकते हैं, विकर यह similar होत जाते हैं, जैसके data को निकालते हैं, raw data से, तो वही ही होती है, friends, यह data science हो गई हमारी, तो friends, अभी हम इसके बारे में और जान लेते हैं थोड़ा, तो friends, data science के अंदर processing होती है, इसके अंदर both structured और unstructured दोनों type की data की processing हो जाती है, उसके बाद में, बिलकुल clean और हम कह सकते हैं, useful data हमें प्राप्थ हो जाती है, और friends, इसके अंदर programming, mathematics, statistics, यह सारी तरीके होते हैं, जिनसे की हम इस data को process कर पाते हैं, friends, data science के कुछ application, इस इस मैं आपको बता देता हूँ, वो है digital advertisement, internet search, image, speech recognition, और friends, आपको बता दूँ है, data scientist केते हैं, जो बतादा data science की specialist होते हैं, वो friends, करी 1,13,436 dollar per year earn कर लेते हैं, और friends, अगर मैं इसे आपको इंडियन रुपीज में बता हूँ, तो यह करीब 85 lakh रुपीज के पास होगा, जो आप सूचो 85 lakh रुपीज पर year, यह friends, बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो friends, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही है, friends, तो friends, आप प्लीज हमारी वीडियो को लाइक कर दें, शियर कर दें और अपने हमारे स्चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले, so friends, thanks for watching my video and keep watching our channel